हाई फ्रेंज देखिए इसे बनाने के लिए मैंने फोर प्लाई का ओन लिया है और देखिए यह चार नमबर का कुरोश्या हुग है तू पॉइंट फाइप एमेम का सबसे पहले हम ऐसे नॉट लगाएंगे अब इसमें हमें चैन बनाना है एक दो तीन चार पाँ छे छे चैन बनाके लिखिए यहाँ पर हम हुग करेंगे इस तरह से हमें यहाँ पर ऐसे गोल कर लेना है अब इसमें हमें फंदा बनाना है पहले हम धागा ऐसे बड़ा करेंगे यहाँ पे ऐसे हुख करगे दिखें यहाँ पे तीन धागा है हमें तीनों धागों को एक साथ उतार देना है एक फंदा इसी तरह से हम यहाँ पे बारा फंदा बनाएंगे एक फंदा हमने बना लिया है दो तीन चार पांच छे साथ आथ नव दस ग्यारा 12 देखें यहाँ पे हमने बारा फंदा बना लिया है अब यहाँ पे हमें देखें तीन चैन बनाना है एग दो तीन अब यहाँ पे यहाँ तीजिरा चैन है इससे हम ऐसे पकड़ लेंगे उसके बाद हम यहाँ पर फिर से चैन बनाएंगे एं, दो, तीन, चार, पांग, छे देखे छे चैन बनाने के बाद यह जो हमने यहाँ पर चैन पकड़ा है इसी में हमें ऐसे हुक करना है और इस तरह से इसे हम ऐसे गोल कर लेंगे देखे इस तरह से यह हो गया है अब जिस तरह से हमने यह वारे फंदे बनाए है इसी तरह से हमें यहाँ पर फंदा बनाना है लेकिन देखे हमें इस साइट में फंदा बनाना है तो इसे हम इस तरह से ऐसे घुमा लेंगे ऐसे हो गया यह अब यहाँ पे हम फंदा बनाएंगे लागा ऐसे बड़ा करके एक दो देखे हमने इसमें बारा फंदा बनाया है तो यहाँ पे हमें बारा फंदा बनाना है देखे हमने यहाँ पे बारा फंदा बना लिया है जैसे हमने यहाँ पे बनाया था अब जिस तरह से हमने यहाँ पे पहले तीन चैन बनाया था हम उसी तरह से बनाएंगे एं दो तीन अब यहाँ पे ऐसे हम पकड़ लेंगे एक, दो, तीन, चार, पांग, छे चैन बनाके यहाँ पे इस चैन में हम ऐसे हुख करके इस तरह से इसे गोल बना देंगे देखिए इस तरह से हो गया अब इसे हम ऐसे घुमा लेंगे बंदा ऐसे सिलिप कर लेंगे अब जिस तरह से हमने इसे बनाया है इसे बनाया है, यहाँ पे हमें उसी तरह से बनाना है, ऐसे, ऐसे हम यहाँ पे, बारा फंदा बनाते होगे, तो फ्रेंस, जितनी बड़ी पट्टी आपको बनानी है, आप इसी इतनी डिजान को रिपीट करते जाइए, पैल्ण को रिपीट करते वे हमने पटी के लंबाई बना लिए अधीलлагman फिंथी किस तरह से zam syrup करना है कर देखिए लाश्च में आपा किस बेंटी में आते यहां पे 12 वंद बनाया है अब देखिए इसी में हमें फिर से बारा फंदा और बनाना है यहाँ पी यह बारा फंदा है देखिए यहीं पे हम ऐसे हुख करके बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आत, नौ, दस, ग्यारा, बारा देखिए यहाँ पे हमने बारा फंदा बना लिया यह इस तरह से ऐसे गोल हो जाएगा यह पैटरन कम्प्लीट हो गया अब इसी तरह से हमें यहाँ पे बनाना है पहले हम यहाँ पे देखिए इसे जाइन करेंगे देखिए यहाँ पे इस तरह से हैं यहाँ पे किनारे पे ऐसे तो हम देखिए यहाँ पे ऐसे हो करेंगे देखिए इस तरह से बन गया अब एक चैन बना के इसे हम इस वाले पैटन में जॉइन करेंगे यहां पर हमें देखिए कहां पर हुक करना है कि यहां पर इस तरह से यह है हम यहां पर ऐसे हुक करेंगे पंदा ऐसे हम स्लिप कर देंगे इस तरह से यहां पर यह जॉइन हो गया अब फिर से हम यहां पर बारा फंदा बनाएंगे जैसे हमने यहां भी बनाया था है कि कैसे हैं कि दो कि यहां पर हमने बारा फंदा बना लिया है हमने यहां पर बनाया था अब यहां पर जॉइन करना है यहां पर वस МУЗЫКА çalय करें बनाये मैं इसे पहण पालिअ यहां दागा यहां दम नीचे लिएकि और हम यहां पर और हमने यह आद आधका बनाचन पावद है देखे ये इस तरह से बन जाएगा इसी तरह से हमें पूरी पट्टी में बनाना है देखे फ्रेंस इससे बना के हमने कम्प्लीट कर लिया है देखे हमने यहाँ पे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नव दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंदरा सोला सतरा सतरा पैटरन ह हमने यहाँ पर बनाया है हम इसमें जो तौरन बनाने वाले हैं उसमें हमें इस तरह से पैटर को सेट करना है अगर यही को बनाएंगे तो आप तोरन बनाना है इसका, तो फ्रेंस आगर आप इसी तोरन को बनाना चाहते हैं इस पट्टी में, तो आप इसी तरह से पट्टी को state कीजिएगा यह जो पैटर्न है, देखें, यहां पर हमने 17 पैटर्न का बनाया है, तो आप यहां पर इसी तरह से च्थ का लीजेगा, शबतार तोला कि फिर उन्नी स्यांग फिर एकके इस चाहिए यावेस हो गया या बाई sir करना हैं उन्नी Chile या फिर एकीस या फिर उद्लConfek टेइस इस तरह से यहारा पैटन सेट करना है अगर यहीं वहला टोरण इसमें बनाएंगी यह जो लटी हमने बनाया है इस प्रश्वापी आप आप इसमें अगर लगाएंगी इस तरह से इसे बना के सेट का लीजेगा अधर्वाज आप कोई भी अगर दूसरा तोरन बना रही है तो आप इसे अपने हिसाब से बना लिजेगा जिस तरह से आपको बनाना है तो देखे यह पट्टी कंप्लीट हो गई है जितना बड़ा हमेशे बनाना था अब यहाँ पे हम यह वाला धागा कट कर देंगे यहाँ आप़ हो गया अब हमें यहाँ पे दूसरे कलड़ का धागा जाइन करना है तो मैं इसमें देखे यह ग्रीन कलर का दागा लगा रही हूं अब इसे हम देखिए नॉट लगाएंगे अब देखिए यहां पर यहां पर बीच में हमें यहां पर धागे को जॉइन करना है यहां पर ऐसे हमें दागा जॉइन कर लिया है दागे को हम ऐसे थोड़ा सा बड़ा करेंगे दागा हम लपेटेंगे देखिए इसी में हमें ऐसे एक हाफ डबल कुरोश्य का फंदा बनाना है यहां पर देखिए यह तीन फंदा है यह तीनों फंदा हमें एक साथ ऐसे उतार बनानाना है यहांप भाले पंदे में हमें उस्तार बनाना है 2, 3, इसके next वाले पंदे में, 4, इसके next वाले पंदे में, 5, इसके next वाले पंदे में, 6, देखें, यहाँ पे हमने 6 पंदा बना लिया है, अब यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, पाक, छे, साथ, आठ, आठ, चन बना के, ऐसे हम धागा लपेटेंगे, अब देखिए इसी फंदे में हमें इसी तरह से एक फंदा बनाना है, देखिए यहाँ पर यहाँ पर हम ऐसे हुख करेंगे, देखिए यहाँ पर यह इस तरह से हो गया है, फिर से हम यहाँ पर चैन बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाक, छे, साथ, आठ, नौ, दस, इस बार हमें यहाँ पर दस चैन बनाना है, अब यहाँ पर देखिए इसके नेक्ष्ट वाले पंदे में, हम यहाँ पर करोश्य करके, ऐसे हाफ डबल करोश्य बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाक, छे, साथ, आठ, देखिए, आब हम आठ चैन बनाके, ऐसे, देखिए, इसी फंदे में, ऐसे हाफ डबल करोश्य बनाएंगे, देखिए, यहाँ पर यह, इस तरह से हो गया, अब यहाँ पर, इसके नेक्ष्ट वाले पंदे में, ऐसे हम, पंदा बनाएंगे, अब इसके नेक्ष्ट वाले पंदे में, ऐसे, इसके, नेक्ष्ट वाले पंदे में, अब यहाँ पर, है अब यहां पर है हुआ है कि यहां पर ये इस तरह से हो गया है है एक दो तीन चार पांच छे आ है एक दो तीन चार पांच छे और यहां पर यह दो फंदा इस तरह से हमें यहां पर लिजाइन को सेट करना है अब इसी तरह से हमें यहां पर बनाना है रागा हमने लपेट लिया है हम यहां पर कुरोश्य करेंगे देखिए नागा लपेट के यहां पर ऐसे कुरोश्य करेंगे ए अब इसके नेश्ट वाले पंदे में दो अब यहां पर तीन अब यहां पर चार यहां पर पांच यहां पर छे इस तरह से यहां पर हमने छे फंदा बना लिया है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आख चैन अब इसी फंदे में हमें इससे ऐसे हाफ डबल कुरोश्य बनाना है जैसे देखिए हमने यहां पर बनाया था एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आख, नो, दस, दस चैन बनाके अब इसके नेश्ट वाले फंदे में यहां पर ऐसे हम हाफ डबल कुरोश्य बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आख चैन देखिए इसी फंदे में ऐसे हाफ डबल कुरोश्य आप यहां पर इसके नेश्ट वाले फंदे में यहां पे इसके next वाले पंदे में यहां पे इसी तरह से हमें यहां से यहां तक बनाना है ए लिखिए यहां से यहां तक हमने बना लिया है यहां पे देखी यहीर जायन इस तरह से दिख रही है 1, 2, 3, 4, 5, 6 देखें जिस तरह से हमने यहां से यहां तक बनाया है इसी तरह से हमें यहां से यहां तक बनाना है देखें फ्रेंस मेडिये लाइन हो गई है देखें यह पट्टी इस तरह से दिख रही है अब यहां पर देखें लाष्ट में यहां पर एक दो तीन चार पांक छे इस तरह से छे फंदा हमने बना लिया है कि यहां पर हम ऐसे लागे को जॉइन कर लेंगे अब यहां पर हमें सिंगल को रोश्य का फंदा बनाना है देखिए यहां पर इसके नेश्ट वाले फंदे में ऐसे हम हुप करके एक फंदा अब इसके नेश्ट वाले फंदे में दो फंदा अब इसके नेश्ट वाले फंदे में देखिए यहां पर हमने तीन फंदा बना लिया है ए दो चैन अब देखिए यहां पर हम ऐसे हुप करेंगे फंदा हम स्लिप कर देंगे तो यहां पर देखिए इस तरह से फिर एक, दो चैन बनाके, यहाँ पे ऐसे हुप करेंगे, फिर फिर से हम ऐसे फंदा स्लीप कर देंगे, यहाँ पे दो मोती हो गई, अब यहाँ पे ऐसे हुप करके, एक फंदा, दो चैन, फिर से ऐसे हम मोती बनाएंगे, तीन मोती हो गई, इसके नेश्ट वाले फंदे में एक, दो, अब देखिए यहाँ पर, फिर से, चार मोती, अब यहाँ पर, एक, दो चैन, फिर से हम यहाँ पर फंदा स्लिप करेंगे, पास मोती, अब यहाँ पर ऐसे, एक, दो चैन, अब यहाँ पर ऐसे, फिर से, मोती बनाएंगे, अब देखिए आपर, एक, दो, तीन, चार, पात, छे, हमें यहाँ पर इस तरह से, छे मोती बनानी है, अब यहाँ पर, ऐसे हुख करके, हम एक बनाएंगे, इस तरह से, यह कम्प्लीट हो गया, अब देखिए, इसी तरह से, हमें इसमें बनाना है, तो यहाँ पर देखिए, हम यहाँ पर ऐसे कुरोश्य करेंगे, देखिए, इस तरह से है, हमें यहाँ पर कुरोश्य करना है, एक फंदा बनाएंगे अब इसके नेश्ट वाले फंदे में हम इसमें एक फंदा बनाएंगे यहाँ पर दो फंदा हो गया अब देखिए इसी फंदे में हमें मोती बनाना है एक दो चैन पना के यहां पर ऐसे हम मोती बनाएंगे अब इसके ने इस्ट वाले फंदे में ऐसे फंदा बना के एक दो चैन इसमें हमें ऐसे मोती बनाना है कि यहां पर एक दो तीन चार पांच छे मोती हमने बना लिया है अब यहां पर देखिए इसमें हम ऐसे एक बना लेंगे यहां पर यह इस तरह से हो गया अब हमें इसी तरह से इसमें बनाना है देखिए यहां पर यह वाला जो एक पंदा है इसे हमें छोड़ देना है देखिए इसमें भी हमने यह वाला एक पंदा छोड़ा है और इसमें भी हम यह वाला एक पंदा छोड़ेंगे और यहां पर हम ऐसे हुख करेंगे इस तरह यह फंदा हमने बना लिया अब यह दूसरा फंदा इस दूसरे फंदे में हम मोथी बनाएंगे जैसे हमने यहां पर बनाया है कि इसे कर देखिए यहां पर बनाया हैजिसी तरीके से हमें पूरी टी में बनाना है यहां पर दिख्योनल कर दिया अब हम धागा क्कर देंगे तो इस तरह से पक्ष्णय कमप्लीट हो गई आप देखे हमें इस तरह का फ्लावर बनाना है और इस तरह की पत्ती बनानी है इसमें हम नीचे इस तरह की लड़ी बना के लगाएंगे तो इसके लिए हमें ये फ्लावर और ये पत्ती पहले बना लेना है उसके बाद हम ये लड़ी बनाएंगे तो friends इसकी next वीडियो में मैं आपको ये पत्ती बना के बताऊंगी कि हमें ये किस तरह से बनाना है मैं link description में और i button में दे दूँगी आप उस पे click करके देख लिजेगा तो friends अगर वीडियो पसंद आई है तो please वीडियो को like कीजिए, share कीजिए और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को subscribe कीजिए बिल आइकल को प्रेस कीजिए ताकि मेरे आने वाले वीडियो की notification आपको मिलती रहे Thank you